नमस्कार बच्चों, आज की हिंदी कक्षा में आप सभी का स्वागत है। आज हम जानेंगे कवि परिचय। इन दो शब्दों से हम सभी भली भांति परिचित हैं। हमने अपनी विगत कक्षाओं में और पिछले कई कालांशों में इस बारे में बात भी की है। हम एक कवि परिचय पहले भी कर चुके हैं, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना का। आज हम एक और कवि परिचय करने जा रहे हैं, उसको हम जानेंगे, समझेंगे और यह समझेंगे कि यह कवि कौन है, हिंदी साहित्य जगत में इनका अपना क्या स्थान है। तो जानते हैं हम आज के कवि परिचय को। आज हम जिस कवि के बारे में पढ़ने जा रहे हैं, चित्र में और नाम से दोनों से आप जान सकते हैं, कवि नागार्जुन। कवि नागार्जुन हिंदी साहित्य जगत के एक ऐसे कवि हैं जिनके बिना हिंदी साहित्य जगत कुछ अधूरा सा लगता है। इन्होंने हिंदी को अपनी कृतियों से, अपनी रचनाओं से, अपने साहित्य साधना से एक अनुपम धरोहर के रूप में, एक अनुपम भेंट के रूप में हिंदी साहित्य जगत को दिया है। आज हिंदी साहित्य में नागार्जुन अगर ना रहें तो हिंदी साहित्य कुछ हल्का, खाली या अधूरा सा लगेगा। तो जानते हैं हम उसी कवि को जिसका नाम है नागार्जुन। नागार्जुन का जन्म सन 1911 ईस्वी में ज्येष्ठ पूर्णिमा के दिन 11 जून को वर्तमान में मधुबनी जिले के सतलखा में हुआ था। यह उनका ननिहाल था। उनका पैतृक गांव वर्तमान दरभंगा जिले का तरौनी था। इनके पिता का नाम गोकुल मिश्र और माता का नाम उमा देवी था। आपकी जानकारी के लिए जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं उन्हें नीले रंग में कर दिया गया है, जैसे जन्म सन 1911 में होना, 11 जून को होना, मधुबनी जिले में सतलखा में, दरभंगा जिला, गोकुल मिश्र पिता का नाम और माँ का नाम उमा देवी। नागार्जुन के बचपन का नाम ठक्कन मिश्र था। बाबा वैद्यनाथ की कृपा प्रसाद मानकर लेखक के पिता ने इनका नाम वैद्यनाथ मिश्र रखा। इनके पिता जो थे वो एक बहुत बड़े शिव भक्त थे। वो बाबा वैद्यनाथ की खूब आराधना पूजा पाठ किया करते थे और उन्हीं का आशीर्वाद और कृपा मानकर इनको जो पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई कवि नागार्जुन के रूप में, इसीलिए उन्होंने इनका नाम क्या रख दिया, वैद्यनाथ रख दिया। वैद्यनाथ मिश्र की आरंभिक शिक्षा संस्कृत पाठशाला में आरंभ हुई। बाद में इनकी विधिवत संस्कृत की पढ़ाई बनारस जाकर शुरू हुई और बनारस में ही नहीं, इन्होंने कलकत्ता में भी अपनी शिक्षा पाई। सन 1936 में कवि नागार्जुन श्रीलंका चले गए।
और बौद्ध धर्म में दीक्षित हुए। कवि नागार्जुन एक धनी परिवार से थे, घुमक्कड़ी स्वभाव के थे। भारत दर्शन इनका स्वभाव बन गया था। भारत के अनेक स्थानों में ये घूमे और साथ ही साथ विदेश यात्रा भी की, जिनमें से एक विदेश यात्रा श्रीलंका की थी और वहीं से बौद्ध धर्म में दीक्षित हुए। दो वर्ष के बाद सन 1938 में आप भारत लौट आए। आपसे अभिप्राय कवि से। कवि कौन? नागार्जुन। इनका उपनाम यात्री था और यही इनकी प्रवृत्ति की संज्ञा भी थी। संज्ञा मतलब नाम। इन यात्रा, इन्हें हिंदी साहित्य जगत में यात्री के नाम से जाना जाता है क्योंकि इन्होंने संपूर्ण भारत की कई बार यात्राएं की और साथ ही साथ विदेश यात्राएं भी की। सन उन्नीस सौ अट्ठानवे में इनका देहांत हो गया। हिंदी साहित्य जगत का ये दुलारा और हिंदी साहित्य जगत को अपनी कृतियों की अनुपम भेंट देने वाला यह महान कवि सन उन्नीस सौ अट्ठानवे में हमें छोड़कर चला गया। रचनाएं। कविता संग्रह अपने खेत में, युगधारा, सतरंगे पंखों वाली, तालाब की मछलियाँ, खिचड़ी, विप्लव देखा हमने, हजार हजार बाहों वाली, पुरानी जूतियों का कोरस, तुमने कहा था, आखिर ऐसा क्या कह दिया मैंने, इस गुबार की छाया में, ओम मंत्र, भूल जाओ पुराने सपने, रत्नगर्भ, ये इनके कविता संग्रह थे। उपन्यास रतिनाथ की चाची, बलचनमा बाबा बटेश्वर नाथ, नई पौध, वरुण के बेटे, दुखमोचन, उग्रतारा, कुंभीपाक, पारो, आसमान में चांद तारे। व्यंग भी लिखे इन्होंने। अभिनंदन, निबंध संग्रह लिखा इन्होंने, अनहीनम क्रिया नाम। बाल साहित्य, कथा मंजरी भाग एक, कथा मंजरी भाग दो, मर्यादा पुरुषोत्तम, विद्यापति की कहानियाँ। मैथिली भाषा में भी कुछ रचनाएं इन्होंने लिखी। चित्रा, पत्रहीन, नग्न गाज कविता संग्रह है इनका। पारो, नवतुरिया उपन्यास भी है। बांग्ला रचनाएं, मैं मिलिट्री का पुराना घोड़ा हिंदी अनुवाद है। ऐसा क्या कह दिया मैंने, नागार्जुन रचना संचयन। ये इनकी वो प्रमुख रचनाएं, कृतियाँ, काव्य संग्रह, उपन्यास, व्यंग, निबंध संग्रह, बाल साहित्य आदि हैं जो इनकी अपनी पहचान खुल कर अपने आप व्याख्या करती हैं कि मैं नागार्जुन द्वारा कृत हूँ। अर्थात जो संपूर्ण भारत का चित्रण करती हैं, भारत की संस्कृति की व्याख्या करती हैं, भारत के रच रच में बसे, कण कण में बसे व्यक्तित्व की एक उल्लेख करती हैं, भारत दर्शन कराती हैं, भारत के छोटे से छोटे, बड़े से बड़े व्यक्ति के बारे में, हर क्षेत्र के बारे में इन्होंने अपनी रचनाओं में लिखा, उन सभी चीज़ों के बारे में जानकारी देने का कार्य करती हैं।
नागार्जुन को कुछ सम्मान और पुरस्कार भी मिले। वह सम्मान और पुरस्कार क्या थे जानते हैं। साहित्य अकादमी पुरस्कार हिंदी साहित्य में बहुत बड़ा पुरस्कार माना जाता है। सन उन्नीस सौ उनहत्तर में मिला इन्हें मैथिली में। भारत भारती सम्मान ये इन्हें उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान लखनऊ द्वारा मिला। मैथिली शरण गुप्त सम्मान ये इन्हें मध्य प्रदेश सरकार द्वारा मिला। राजेंद्र शिखर सम्मान सन उन्नीस सौ चौरानवे में बिहार सरकार द्वारा इन्हें प्राप्त हुआ। साहित्य अकादमी की सर्वोच्च फेलोशिप से सम्मानित भी किया गया इन्हें। राहुल सांकृत्यायन सम्मान इन्हें पश्चिमी बंगाल सरकार से प्राप्त हुआ। ये वो अद्भुत सम्मान थे, बड़े सम्मान थे जो अत्यंत दुर्लभ हैं किसी एक व्यक्ति के लिए इतने सारे सम्मान जीतना, लेकिन इन्होंने ये सम्मान और पुरस्कार अपनी मेहनत, लगन और हिंदी साहित्य में अपनी विशेष रुचि के कारण प्राप्त किए। इनकी कुछ अन्य विशेषताएं भी हैं। उनका यात्रीपन, उनका नागार्जुन का भारतीय मानस एवं विषय वस्तु को समग्र और सच्चे रूप में समझने का साधन रहा है। मैथिली, हिंदी और संस्कृत के अलावा पाली, प्राकृत, बांग्ला, सिंहली, तिब्बती आदि अनेक भाषाओं का ज्ञान भी उनके लिए इसी उद्देश्य में सहायक रहा है। उनका गतिशील, सक्रिय और प्रतिबद्ध जीवन उनके काव्य में जीवंत रूप से प्रतिबिंबित होता है। नागार्जुन सही अर्थों में भारतीय मिट्टी से बने आधुनिकतम कवि हैं। उन्होंने आज़ादी के पहले और बाद में भी कई बड़े जन आंदोलनों में भाग लिया था। सन उन्नीस सौ उनतालीस से बयालीस के बीच बिहार में किसानों के एक प्रदर्शन का नेतृत्व करने के कारण वह जेल भी चले गए। आज़ादी के बाद लंबे समय तक वो पत्रकारिता से जुड़े भी रहे। ये भी इनके जीवन की एक विशेषता थी। हिंदी साहित्य और देशवासियों से जुड़े रहने के इनके जीवन की एक विशेषता है, जिसमें जन आंदोलन का हिस्सा बनना, लोगों की सहायता करना, पत्रकारिता क्षेत्र में उतर आना और अनेक भाषाओं का ज्ञान प्राप्त करना। तो बच्चों, यह था कवि नागार्जुन का जीवन परिचय, जिसमें हमने उनके जीवन वृत्तांत को जाना, उनके द्वारा रचित रचनाओं को जाना, उनकी साहित्यिक विशेषताओं को जाना और उनके जीवन से जुड़े हुए कुछ पहलुओं को जाना और उनके द्वारा जीतने वाले पुरस्कार और प्राप्त किए गए सम्मान को भी जाना। धन्यवाद।